नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल पर। एक बार फिर हाजिर हुए हैं हमारे लाखों कर्मचारी पेंशन भोगियों के लिए एक गुड न्यूज़ लेकर। जी हाँ दोस्तों, सरकार ने ऐलान कर दिया गया है और हमारे जो कर्मचारी की सैलरी है उसमें चौवालीस परसेंट तक इजाफा आपको देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, पूरी खबर क्या है वही हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएँगे, किन किन कर्मचारियों को इसका फायदा होगा। तो दोस्तों जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। अगर आपने हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। जो भी न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचती है। तो दोस्तों बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्या है बड़ी खबर वही हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। दोस्तों एट पे कमीशन अपडेट कर्मचारियों के लिए आई बड़ी खबर, चौवालीस परसेंट बढ़ने वाली है सैलरी, सरकार ने कर दिया ऐलान। जी हाँ दोस्तों, लेटेस्ट अपडेट निकलकर सामने आ रही है। तो इसमें हम आपको बताते हैं केंद्रीय कर्मचारियों के लिए जरूरी खबर है दोस्तों। दरअसल इस समय केंद्रीय कर्मचारियों के लिए सेवेंथ पे कमीशन की सिफारिश देश भर में लागू है और इसको कर्मचारी का लाभ भी मिल रहा है। कर्मचारियों की शिकायत है कि उनके लिए जितनी सिफारिश की गई है उन्हें बहुत कम सैलरी मिल रही है। ऐसे में केंद्रीय कर्मचारियों को आठवां वेतन आयोग की मांग कर रहे हैं। कर्मचारी यूनियनों से मिली जानकारी के अनुसार दोस्तों हम आपको बताते हैं कि वे इस संबंध में एक ज्ञापन तैयार कर रही है जिसे जल्द ही सरकार को सौंपा जाएगा। दोस्तों इस ज्ञापन में कर्मचारियों को किस तरह की शिकायत के अनुरूप सैलरी बढ़ावे व आठवां वेतन आयोग लाने की मांग की जा रही है। कर्मचारी की उम्मीद है कि सरकार इस पर चर्चा कर रही है। दोस्तों कितनी होगी आपकी बेसिक सैलरी उस पर भी हम बात करते हैं। केंद्रीय कर्मचारियों संगठनों का कहना है कि फिलहाल जो न्यूनतम वेतन की सीमा अठारह हजार रुपये रखी गई है, इसमें सैलरी फिटमेंट फैक्टर को प्रमुखता जो काफी प्रमुखता दी गई है। फिलहाल जो फैक्टर है दो पॉइंट पाँच सात गुना है। हालांकि सातवां वेतन आयोग में तीन पॉइंट छह आठ गुना रखने की सिफारिश की गई है। अगर इस पर सरकार सहमति बना सकती है तो दोस्तों अठारह हजार से छब्बीस हजार रुपये तक आपकी जो पेंशन है उसमें बढ़ोतरी होगी। जी हाँ दोस्तों, कैसे होगी वो भी हम आपको बताते हैं। और दोस्तों जैसे कि इसमें बताया जा रहा है सेवेंथ पे कमीशन के अकॉर्डिंग दोस्तों आपकी जो सैलरी थी, वेतन था वो सत्ताईस पॉइंट छह परसेंट था और बेसिक सात सौ पचास रुपये थी। दोस्तों फिफ्थ की बात करें तो आपकी जो पेंशन वृद्धि हुई है दोस्तों वो इकतीस परसेंट हुई है। और सेवन्थ में सिक्स में बताया जा रहा है कितनी सैलरी फिटमेंट फैक्टर एक पॉइंट आठ छह गुना यानी कि जो चौवन परसेंट तक बढ़ोतरी हुई है, यानी कि सात हजार रुपये वेतनमान किया गया है। ऐसे ही दोस्तों हम बात कर रहे हैं जो फिलहाल चल रहा है सातवां वेतन आयोग, तो आपकी सैलरी दो पॉइंट पाँच सात गुना फिटमेंट फैक्टर के अकॉर्डिंग दोस्तों वेतन जो वृद्धि है वो चौदह पॉइंट दो नौ परसेंट है, यानी कि जो आपकी वेतनमान सैलरी है वो अठारह हजार रुपये है। अगर आपका जो आठवां वेतन कमीशन मिलेगा तो आपकी सैलरी कितनी बढ़ेगी, तो दोस्तों वही बताते हैं। इसमें बताया जा रहा है कि सरकार ने जो हमारे कर्मचारी के फिटमेंट फैक्टर है तीन पॉइंट छः आठ गुना हो जाता है तो चौवालीस पॉइंट चार चार परसेंट इसमें बढ़ोतरी की जाएगी, यानी कि जो न्यूनतम वेतन होगा वो छब्बीस हजार रुपये होगा। जी हाँ दोस्तों, इसमें जो आपकी सैलरी उसमें ज़बरदस्त इजाफा आपको देखने को मिलेगा। कोई नया सिस्टम भी लॉन्च कर सकती सरकार तो वह भी हम आपको बताते हैं सरकार का क्या फैसला है। कर्मचारी को साधने में जुटी है सरकार और जो सूत्रों के मुताबिक खबर निकलकर सामने आ रही है, सातवें वेतन आयोग के बाद अब नया वेतन बताया जा रहा है कि आठवां वेतन आयोग है, क्या आएगा या नहीं आएगा, इसके बजाय सरकार ऐसा सिस्टम लागू करने जा रही है जिससे सरकारी कर्मचारियों के वेतन वृद्धि अपने आप हो जाएगी। एक ऑटोमेटिक पे रिवीजन सिस्टम हो जाएगा, जिसे 50 परसेंट से ज़्यादा होने वाले सैलरी में ऑटोमेटिक रिवीजन हो जाया करेगा। अगर ऐसा होता है तो आपको 48 लाख कर्मचारी और पैंसठ लाख जो पेंशन धारकों को इसका फ़ायदा होगा। दोस्तों, जो सरकार को ज्ञापन सौंपेंगी यूनियन तो केंद्रीय कर्मचारियों के एक पदाधिकारी के मुताबिक वेतन बढ़ाने की मांग को लेकर यूनियन एक नोट तैयार करने करके सरकार को सौंपने जा रही है। अगर सरकार उनकी मांगों को मानने से इनकार कर देती है तो यूनियन को मज़बूत जो आंदोलन है वो शुरू करना होगा और इस आंदोलन में केंद्रीय कर्मचारी के साथ ही पेंशन पाने वाले पूर्व कर्मी भी भाग लेंगे। दोस्तों, ये थी आज की मेरी लेटेस्ट अपडेट। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद।